हेलो एवरीवन, मेरा नाम है ऋतु शर्मा, आप सभी का स्वागत है Nirman IAS के चैनल पर। आज हम एक महत्वपूर्ण टॉपिक के बारे में डिस्कशन करेंगे जो कि है आपका raisina dialogue. तो ये डायलॉग आपका कहाँ पे हो रहा है, इसकी क्या-क्या थीम है, कौन से देश इसमें शामिल है और उसके साथ-साथ भारत के लिए आखिर ये डायलॉग क्यों इम्पोर्टेंट है, उन सभी टॉपिक्स के बारे में हम चर्चा करेंगे। चलिए शुरुआत करते हैं। यहाँ पे जो नाइन्थ एडिशन रहेगा raisina dialogue का, और ये जो डायलॉग है न्यू दिल्ली में हो रहा है। हमारे जो चीफ गेस्ट रहे हैं वो ग्रीस के जो है प्रधानमंत्री, यहाँ पे आप देखेंगे ग्रीस के प्रधानमंत्री हमारे देश में ये चीफ गेस्ट रहे हैं। इन्होंने इस सेशन को इनॉग्रेट किया है और ये फेब 23 तक दो दिन का आपका जो है डायलॉग रहेगा। उसी में बात करें, ये एक एनुअल कॉन्फ्रेंस रहती है, एनुअली जो है इसे किया जा रहा है 2016 से। और उसी के साथ ये जो जियोपॉलिटिकल मुद्दे हो गए हैं, जियो इकोनॉमिक्स मुद्दे हुए हैं, इन सभी के बारे में जो है डिस्कशन इस डायलॉग के अंदर होता है। इसी के साथ साथ I M E C corridor है आपका, इंडिया मिडल ईस्टर्न कंट्रीज और यूरोपियन कॉरिडोर, ये कॉरिडोर के बारे में भी इसमें डिस्कशन आपकी हो रही है। और चलिए आगे जानते हैं सभी, अ, यहाँ पे जो प्रधानमंत्री हो गए, देश के प्रेसिडेंट हो गए हैं, देश के बड़े-बड़े लीडर्स जो हैं, गवर्नमेंट ऑफिशियल्स हैं, इन, अ, डायलॉग में पार्टिसिपेट करते हैं। अब ध्यान देने की बात यह है कि जो इसके ऑर्गेनाइजर्स हैं, तो दिल्ली की एक थिंक टैंक है जिसका नाम है ऑब्जर्वर रिसर्च फाउंडेशन। पार्टनरशिप किसके साथ है? Ministry of external affairs. तो ये आपका मंत्रालय रहेगा। इन्होंने आपका जो ये कॉन्फ्रेंस है वो होस्ट करी है और ये इसके ऑर्गेनाइजर्स भी हैं। अब बात करते हैं इसमें जो थीम आपकी रहेगी गाइस, वो थीम है आपका चतुरंगा, conflict, contest, cooperation and create. So basically ये चार पिलर्स हैं जिनके ऊपर आपका डिस्कशन की जाएगी। ये थीम आपकी जो है रिलीज की है मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स ने। इसी में ये तीन दिन की जो आपकी कॉन्फ्रेंस रहेगी, इसमें छह आपके थीम के पिलर्स हैं, ठीक है, उन पे ये डिस्कशन होगी वन बाय वन। जैसे पहला है टेक के ऊपर, ठीक है, सो टेक में कैसी रियलिटीज हैं, क्या-क्या रेगुलेशंस चल रही हैं सभी देशों के बीच में, right. Peace with planet, invest and innovate. So 115 countries हैं, वो सभी इन सब मुद्दों के बारे में आपका डिस्कशन करेगी, राइट। सो फिर आता है वॉर एंड पीस पे बात होगी, कितनी आर्मरी है, राइट। इसी के साथ साथ आप देखोगे कि यहाँ पे 2030 के बाद आखिर क्या एजेंडा रहना चाहिए, कैसी प्रोग्रेस होनी चाहिए। उसी के साथ साथ लोकतंत्र की रक्षा के लिए आपकी बात की जाएगी। सो ये सभी आप देख सकते हैं मुद्दे हैं जिनके ऊपर raisina dialogue पे डिस्कशन सभी देश मिलकर करेंगे। तो यहाँ पे 2500 आप पार्टिसिपेंट देख सकते हैं जो करीब करीब 115 कंट्री से आपके पार्ट कर रहे हैं और डिजिटल प्लेटफॉर्म में, अ, से भी इसमें जो है पार्टिसिपेंट जुड़ेंगे। उसी के साथ साथ देश के आपके बहुत बड़े मिनिस्टर्स, प्राइम मिनिस्टर्स, प्रेसिडेंट्स, आपके टेक्नोलॉजी लीडर्स, कुछ जर्नलिस्ट, मीडिया वाले लोग, ये सभी क्या है इसके पार्टिसिपेंट रहेंगे। तो आइए एक सवाल देखते हैं raisina dialogue पे।
कि आपसे पूछा जा रहा है कि आखिर निम्नलिखित में से कौन raisina dialogue को जो है ऑर्गेनाइज करता है। पहला ऑप्शन है आपका ऑब्जर्वर रिसर्च फाउंडेशन, दूसरा है आपका यहाँ पे मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स, तीसरा है नीति आयोग। तो आपको यहाँ पे बताना है कि दोनों ही क्या आपके सही है या दोनों ही आपके तीनों गलत आंसर है। ठीक है, सो बोथ वन एंड टू या ऑल वन टू एंड थ्री आपके सही आंसर हैं, आपको बताने हैं। तो बात आती है, अभी मैंने पीछे आपको पढ़ाया था कि जो ऑर्गेनाइजर्स हैं raisina dialogue के वो हैं आपके दिल्ली का एक थिंक टैंक है ऑब्जर्वर रिसर्च फाउंडेशन, और कौन सा मंत्रालय रहेगा यहाँ पे, एक्सटर्नल अफेयर्स का मंत्रालय। तो आपका जो ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा that will be your both one and two will be the correct answer. तो इसी प्रकार के प्रीलिम्स में से सवाल आएंगे और किस प्रकार से raisina dialogue का महत्व है भारत के लिए वो आपका मेंस के मुद्दे के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा। सो I hope आपको जो टॉपिक पसंद आया हो। Don't forget to like, share and subscribe Nirman IAS.